हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सबका स्वागत है Jareda online classes में। चलिए, आज हमारा आखिरी पार्ट है रिमझिम का, कक्षा ये हमारी दो। ठीक है, इससे पहले हमने सभी पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। यदि कोई रह रहा होगा तो उस पार्ट को मैं वापस से ऐड कर लूँगा। चलिए, तो लास्ट पंद्रह पार्ट है एक की दो की। चलिए पढ़ते हैं इस पार्ट की कहानी कैसी है और कैसे रहेंगे इसके क्वेश्चन। चलिए आगे हम देखेंगे। दो बहनें थी, एक का नाम था एक एक केस वाली, दूसरी का नाम था दोन केस वाली। दोनों बहनें अपने अम्मा और बाबा के साथ एक छोटे से घर में रहती थी। एक केस वाली के एक ही बाल था। एक केस वाली, केस मतलब होते हैं, यहाँ मैं आपको बता दूं, केस मतलब बाल, ठीक है, बालों को ही केस कहा जाता है। एक केस वाली का एक बाल था, इसलिए सब उसे एक ही बुलाते थे। क्या बुलाते थे? एक ही। और दोन केस वाली घमंडी, बहुत बड़ी घमंडी थी, उसके दो बाल थे, इसलिए सब उसे दो की बुलाते थे। क्या बुलाते थे? तो उसके कितने बाल थे? दो, तो उसे क्या बुलाते थे? दो की। अम्मा सोचती थी कि दो की जैसी सुंदर लड़की तो दुनिया में है ही नहीं, और बाबा उनको सोचने की फुर्सत ही कहाँ, काम में जो उलझे रहते थे। दो की हमेशा अपनी बहन पर रौब जमाती रहती। एक दिन एक ही घने जंगल में गई। चलते चलते वह घने जंगल के बीच आ पहुंची। कौन आ गई थी? दो की। ठीक है, घने जंगल में चारों तरफ सन्नाटा। अचानक उसने एक आवाज सुनी, पानी, मुझे प्यास लगी है, कोई पानी पिला दो। ठीक है, तो अचानक उसने क्या आवाज सुनी? पानी, मुझे प्यास लगी है, कोई पानी पिला दो। एक ही रुकी और उसने चारों तरफ घूमकर देखा, वहां तो कोई नहीं था। फिर उसने सूखी मुरझाई मेहंदी की एक झाड़ी जिसके पत्ते सरसरा रहे थे, पास में ही पानी की धारा बह रही थी। एक ही ने चुल्लू भर पानी भरकर एक दो बार कई बार झाड़ी के ऊपर डाला। मेहंदी की झाड़ी बोली, धन्यवाद एक ही, मैं तुम्हारी ये मदद याद रखूंगी। एक ही आगे बढ़ गई। अचानक सन्नाटे में उसे एक और आवाज सुनाई दी, मुझे भूख लगी है, कोई मुझे खाना खिला दो। पहले क्या आवाज दी कि मुझे प्यास लगी है, उसने पानी पिलाया। दोबारा मुझे आवाज आई, <clears throat> मुझे भूख लगी है, मुझे कोई खाना खिला दो। एक ही ने देखा कि एक मरियल सी, कैसी गाय, गाय पेड़ से बंधी हुई है, कैसी मरियल सी, मतलब उसकी हालत बहुत ही दुबली पतली हो गई थी, उसने बहुत दिन से शायद खाना नहीं खाया होगा, उस वजह से वो ऐसी हो गई है। एक ही ने घास फूस इकट्ठी की और गाय को खिला दी। ठीक है, उसने गाय के गले में बंधी रस्सी को खोल दिया। देखो ये एक ही है, इसने एक ही बाल है इसका, और इसने गाय को खाना खिलाया और इसने गाय को खोल भी दिया। धन्यवाद एक ही, मैं तुम्हारी मदद हमेशा याद रखूंगी। गाय ने कहा, धन्यवाद एक ही, ये तुम्हारे ने तुमने जो ये मेरी मदद की है, मुझे घास खिलाई है और मुझे रस्सी से खोला है, मैं ये मदद तुम्हारी हमेशा याद रखूंगी। एक ही अब चलते चलते थक गई थी, उसे गर्मी भी लग रही थी। उसने समझ नहीं आ रहा था कि अब वह क्या करे, कहाँ जाए। तभी उसे दूर एक झोपड़ी दिखाई दी। एक ही दौड़कर झोपड़ी तक गई और आवाज़ लगाई, कोई है?
एक बूढ़ी अम्मा ने दरवाज़ा खोला। बूढ़ी अम्मा ने कहा आ हा आ गई मेरी बच्ची, मैं तुम्हारी ही राह देख रही थी, आओ अंदर आओ। एक ही हैरान हो गई, चुपचाप झोपड़ी में आ गई। झोपड़ी में आकर उसे बहुत अच्छा लगा। बूढ़ी अम्मा ने कहा, आओ बेटी, तुम्हारे लिए नहाने का पानी तैयार है, पहले अच्छी तरीके से तेल लगाओ, उसके बाद नहा लो, फिर हम खाना खाएँगे। एक ही ने शर्माते कहा, नहीं नहीं नहीं। अम्मा ने पुचकार कर कहा, अरे नहीं क्या, जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो। एक ही ने बूढ़ी अम्मा की बात मान ली, फिर पता क्या हुआ? एक ही ने जैसे ही अपने सिर से तौलिया हटाया, उसने पाया कि उसके सिर पर एक नहीं, परंतु बहुत सारे बाल थे। एक ही इतनी खुश हुई कि वह खाना खा ही नहीं सकी। बस बार बार बूढ़ी अम्मा को धन्यवाद ही करती जा रही थी। बूढ़ी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, अब तुम घर जाओ, बेटी हमेशा खुश रहो। एक ही तो जैसे पंखी निकल आए, पंख निकल आए मतलब कि बहुत खुश हुई वह और वह तेज तेज सरपट घर की तरफ़ दौड़ चली। ठीक है, रास्ते में उसे गाय ने मीठा दूध दिया, झाड़ी ने हाथों पर रचाने के लिए मेहंदी दी, क्योंकि गाय की उसने मदद की थी, उसे घास खिलाई, मेहंदी को पानी डाला तो मेहंदी ने भी अपनी तरफ़ से उसे हाथे दी, मेहंदी दी हाथों पर रचाने के लिए। घर पहुंचकर एक ही ने सारी कहानी सुनाई। दो की कहानी सुनते ही सीधे जंगल तरफ़ भागी। दो की इतना तेज भाग रही थी कि उसने प्यासी झाड़ी और नहीं भूखी गाय की पुकार सुनी। वह तो धड़धड़ाती झोपड़ी में घुस गई और बूढ़ी अम्मा को हुक्म दिया, मेरे लिए नहाने का पानी तैयार करो। तो अम्मा ने कहा हाँ आओ, मैं तुम्हारी ही रात देख रही थी, पानी तैयार है, नहा लो। बूढ़ी अम्मा ने दोकी से कहा। झटपट नहाने के बाद जैसे ही दोकी ने तौलिया सिर पे हटाया, उसकी तो चीख निकल गई। एक ही के दो ही बाल थे, वे भी झड़ गए थे। रोते रोते दोकी घर की तरफ़ चलने लगी। रास्ते में उसे गाय ने सींग मारा और मेहंदी की झाड़ी ने कांटे चुभो दिए, मगर दोकी अपना सबक सीख चुकी थी। एक इसके बाद एक ही दोकी अपनी अम्मा बाबा के साथ खुशी खुशी रहने लगी। ठीक है, कहानी से अब देखिए क्वेश्चन आंसरों पे आते हैं। इतनी बहुत ही प्यारी कहानी है हमारी थी, हमने पढ़ी एक ही दो की बहनों की। चलिए देखते हैं, क्या बूढ़ी अम्मा पहले से जानती थी कि एक ही और दो की उनके घर आने वाली है, तुम्हें कैसे पता चला? हाँ, शायद उन्हें पता होगा। हाँ, उन्हें पता था, उन्हें पता था, इसलिए उन्होंने गरम पानी पानी तैयार किया। ठीक है, दोकी का मेहंदी की झाड़ी और गाय पर ध्यान क्यों नहीं गया? तो यहाँ लिखेंगे क्योंकि उसके मन में लालच आ गया था, इसलिए उसका ध्यान उन लोगों की तरफ़ नहीं गया। एक ही ने झाड़ी और गाय की मदद कैसे की? तो यहाँ लिखेंगे, एक ही ने मेहंदी में मेहंदी में पानी डाला डाला, वह गाय को घास खिलाई, ठीक है, और रस्सी से भी खोल दिया, और रस्सी भी खोल दी, ठीक है। इस प्रकार एक ही ने झाड़ी और गाय की मदद की। चलिए आगे देखते हैं, मेहंदी की झाड़ी ने एक ही को लगाने की मेहंदी दी। मेहंदी झाड़ी से लगाने के लिए मेहंदी कैसे तैयार की जाती है पता करो और सही क्रम में लिखो। चलिए तो सबसे पहले हम लिखेंगे, सबसे पहले मेहंदी की झाड़ी से पत्ते तोड़ते हैं, मेहंदी के पत्तों को सुखाते हैं, पत्तों को सुखाते हैं, फिर फिर उन्हें बारीक पीस कर पाउडर बना लेते हैं, फिर भिगोकर हाथों पे, हाथों पर लगाते हैं। ठीक है, इस तरीके से हम यहाँ पे मेहंदी किस प्रकार तैयार होती है ये यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है, चलिए, मेहंदी जब रचाई जाती है तो उसका रंग गाढ़ा होता है और धीरे धीरे फीका पड़ जाता है। किन चीज़ों का रंग कुछ समय बाद फीका पड़ जाता है? हाँ, तो मेहंदी का और सूती कपड़े का, मेहंदी का भी पड़ जाता है और सूती कपड़े का, ठीक है, सूती कपड़े का, सूती कपड़े का भी धीरे धीरे फीका पड़ जाता है। नीचे दी गई जगह में अपनी हथेली को रखो और अपने अब इसके चारों ओर पेंसिल फिराओ, लो बन गया हाथ तुम्हारा। तो इस प्रकार की पेंसिल, ये उंगली हमें बनानी है, ये हमारा हाथ बन जाएगा। ठीक है, इस तरीके का आपको हाथ अपना पेंसिल से फिरा के बनाना है। हथेली पर चाहते हो तो वह भी बनाओ। कहानी में दोनों बहनों का नाम उनके बालों की संख्या पर पड़ा। सोचकर खाली जगह नाम लिखो। ठीक है, एक केस वाली एक यानी दो केस वाली दो की, सौ केस वाली सौ केस वाली, तो सौकी उसका नाम हो जाएगा। ज़ीरो केस वाली, यहाँ माफ कीजिए, यहाँ शून्य लिखेंगे, शून्य केस वाली सुक्की, ठीक है, जिसके एक भी बाल नहीं है। चलिए नीचे दिए, नीचे कुछ वाक्य लिखे हैं। हर वाक्य में एक मोटा शब्द छुपा है और उनकी मदद से तुम अपने मन में सोचकर वाक्य बनाओ और कक्षा में बताओ। जंगल में चारों तरफ सन्नाटा था, ठीक है, तो सन्नाटा हमारा शब्द है। सन्नाटे से हमको एक वर्ड बनाता है, एक वाक्य बनाना है तो चारों तरफ सन्नाटा था, सन्नाटे में डर लगता है, तो यहाँ लिखेंगे सन्नाटे में डर लगता है। सन्नाटा मतलब कुछ भी आवाज़ नहीं होती है, ठीक है, तो ऐसा टाइम होगा तो हमें डर लगेगा। बाबा को सोचने की फुर्सत ही कहाँ, काम में जो उलझे रहते थे। तो यहाँ लिखेंगे फुर्सत में हम सब आराम करते हैं, ये दो है तो यहाँ से फुर्सत में हम आराम करते हैं, ठीक है, ऐसा लिख देंगे। फुर्सत वर्ड इसमें आ गया। वह सरपट घर की तरफ दौड़ी, तो यहाँ लिखेंगे सांप सरपट चलता है, ठीक है। मेहंदी की झाड़ी मुरझा गई, तो यहाँ वाक्य बनेगा तुम्हारा चेहरा क्यों मुरझाया है, ठीक है, इस तरीके से एक वाक्य बन जाएगा। एक ही ने देखा कि एक मरियल सी गाय पेड़ से बंधी हुई थी। एक ही गाय और पेड़ नाम वाले शब्द हैं, ठीक है, देखा और बंधी काम वाले शब्द हैं। कहानी में ऐसे पांच शब्द और छांट कर लिखो, नाम वाले और काम वाले। ये आप मुझे करके बताएंगे कहानी से देख के, जैसे काम होना हो, हो रहा है, होना, जाना, आना, पाना, तो ये सब काम है, ठीक है, ये ठीक है, खाना, तो ये सब काम है। तो ये काम है और नाम वाले आप मुझे कोई शब्द बताएंगे, ठीक है, ये आपके, ये तो मैंने बता दिया, ये आप मुझे बताएंगे, ठीक है। तो बच्चों, प्यारे बच्चों, इस तरीके से आपकी जो रिमझिम हिंदी की किताब थी वो कंप्लीट होती है। यहाँ पे पूरी पाठ हो चुके हैं। चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से पाठ हमने ये पढ़े इस किताब में।
ऊँट चला, भालू ने खेली फुटबॉल, म्याऊं म्याऊं, बिल्ली कैसे रहने आई आदमी के संग, अधिक बलवान कौन, दोस्त की मदद, बहुत हुआ, काले मेघा पानी दे, सावन का गीत, मेरी वाली किताब, तितली और कली, बुलबुल, मीठी सारंगी, टेसू राजा, बीच बाजार, बस के नीचे बाघ, तेंदुए की खबर, बाघ का बच्चा, सूरज जल्दी आना जी, नटखट चूहा, एककी दोकी। ये पार्ट तो अभी नहीं है। चलिए हम आगे देख लेंगे अगर ये छुट्टी हुई खेल की तो अगर ये होगा तो। तो ये बच्चों हमने पूरे पार्ट पढ़ लिए हैं। अगर कहीं भी आपका कोई पार्ट छूटा रहेगा तो एक बार और मैं चेक कर लूँगा और आराम से आपको अच्छे से मैं बता दूंगा कि आपका क्या कंप्लीट हुआ है, क्या रह गया है। यदि कोई भी पाठ में आपको समस्या है तो आप मुझे ज़रूर से ज़रूर मैसेज बॉक्स में, नीचे कमेंट बॉक्स है उसमें लिख सकते हैं। और जल्दी से जल्दी जो सब्सक्राइब का बटन है, ठीक है, लाल कलर का जो सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जल्दी से आपको जो नोटिफिकेशन है हमारे वो आपको मिलते रहें टाइम से और हमारे जो भी नए वीडियो आते हैं वो आपको मिल जाए, ठीक है। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को प्यारे बच्चों। उम्मीद करता हूँ ये आपको बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, थम थम वाला बटन है ना उसको दबा देना है, लाइक ज़रूर करना है। उम्मीद करता हूँ आप सबको बहुत अच्छे से ये किताब समझ में आई होगी। फिर भी कहीं समस्या रहती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।